हेलो kids, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं। स्टडी को आप इंजॉय कर रहे हैं, आपने एग्ज़ाम्स बहुत अच्छे से दिए हैं। आज हम एक नया कॉन्सेप्ट hindi में स्टार्ट करने वाले हैं और मैम आज आपके लिए लाई हैं चार अक्षरों से बने शब्द। पेज नंबर थर्टी फोर है ये आपकी बुक का और थर्टी फाइव। आप कर चुके हैं दो अक्षर से बने शब्द और तीन अक्षर से बने शब्द। अब हमें शब्दों को बढ़ाना भी तो है, तो आज मैम आपको लर्न कराएंगी चार अक्षरों से बने शब्द। आज हम लर्न भी करेंगे और रीडिंग भी करेंगे बुक की। तो जल्दी से बुक ओपन कीजिए, पेज नंबर थर्टी फोर। जैसे कि मैम ने आपको पहले भी बताया है, जैसे कि मैम ने आपको पहले भी बताया है, जैसे क, देखिए अब तो आप अच्छे से रीडिंग कर पाएंगे, है ना, अब आपको प्रैक्टिस हो गई है रीडिंग की। तो जैसे कल और कलम, तो ये कितने अक्षर वाला शब्द है? दो। ये है तीन अक्षर वाला शब्द, एक दो एक दो तीन। आज हम करेंगे चार अक्षरों से बने शब्द। तो यहाँ पर देखिए कुछ पिक्चर्स भी हैं और इनको आप घर पर भी यूज करते हैं, आपने देखा भी होगा। ये बताइए कौन सा पिक्चर है? मम्मा आपकी इसकी सब्जी बनाती है ना, तो ये है क ट ह ल, कटहल। पहले मैम ने आपको रीडिंग कराई थी दो अक्षर तीन अक्षर की, जिसमें जिसे मैम ब्रेक करके आपको रीडिंग कराती थी, लेकिन अब तो आपको प्रैक्टिस हो गई है, आप परफेक्ट हो गए हैं रीडिंग में, तो अब हम डायरेक्ट शब्द बोलेंगे। जैसे क ट ह ल, कटहल, थ र म स, थर्मस, प न घ ट, पनघट, क ख ट म ल, खटमल, बैड बग, श ल ज म, शलजम। देखिए इस पेज पर चार अक्षरों से बने हुए दो सब्जियों के नाम आए हैं, कटहल और शलजम। अब हम ये जो ब्लू लाइंस दी हुई हैं, इसमें जो शब्द है हम उनकी रीडिंग करेंगे। जैसे अम रस, देखिए मैम अब ब्रेक करेंगी, लेकिन सभी अक्षर को नहीं, अमरस, नो, इट्स अमरस, थर्मस, सरगम, अनबन, दमकल। दमकल फायर ब्रिगेड की गाड़ी होती है जो आती है जब कहीं पर आग लग जाती है, है ना? आपने देखा है ना रेड कलर की। मखमल, धड़कन, हार्ट बीट, शबनम, गर्दन, शरबत, हलधर, तरकश। तरकश क्या होता है? दशरथ, बर्तन, बरगद। अच्छा, बरगद बताइए क्या होता है? बरगद पेड़ का नाम है। और पलटन। फिर से रिपीट करें, अमरस, थर्मस, सरगम, अनबन। नेक्स्ट वी हैव दमकल, मखमल, धड़कन और शबनम। गर्दन, शरबत, हलधर, तरकश, दशरथ, बर्तन, जो आपकी मम्मा किचन में यूज करती है, आप लोग खाना खाते हैं तब भी यूज करते हैं, बरगद और पलटन। अब हम यहाँ पर अक्षर दिए हुए हैं, लेकिन चार अक्षर वाले जो शब्द है वो बने नहीं हुए हैं, सिर्फ अक्षर है और हमें उनको जोड़ना है और शब्द बनाने हैं। जैसे बचपन, क्या बन गया ये? बचपन। कसरत, दशरथ और बर्तन, जगमग, सरगम, गर्दन और खटमल। तो ऐसे ही आपको खटमल। अब आपको टर्न करना है पेज थर्टी फाइव। देखिए, इसमें शब्द बने हुए हैं, लेकिन शब्द के साथ स्वर भी हैं। कैसे? जैसे क्या है ये स्वर? अच क न, अचकन। एक और यहाँ पर सब्ज़ी आ गई है, अ द र क, अदरक, जिंजर। अ ज ग र, अजगर। उ प व न, उपवन, बगीचा, गार्डन। अकबर, अनशन, अचरज, अचकन, अड़सठ, सिक्सटी एट। अफसर, अवसर। ये अफसर है यानी ऑफिसर और ये है अवसर यानी ओकेजन। अनपढ़ जो पढ़ा लिखा नहीं होता है। अमरन, अनबन, आचमन, आचरण। देखिए इसमें जितने भी शब्द हैं वो आ से स्टार्ट हो रहे हैं, लास्ट वाला जो शब्द है वो ऊ से स्टार्ट हो रहा है। आचमन, आचरण, आयतन, आसवन, उल्फत, उलझन, उबटन, उपवन, उछलन और उतरन। अब देखिए, अब ये वाला वर्क मैम नहीं करेंगी, जैसे मैम ने अभी प्रीवियस पेज में किया है ना, पेज नंबर थर्टी फोर में, वैसे ही आपको ये वाला वर्क करना है। इसमें भी अक्षर दिए हुए हैं लेकिन अभी चार अक्षर वाले शब्द बने नहीं हैं, तो आपको इन अक्षर को पिक करना है, यहाँ पर लिखना है और चार अक्षर वाले शब्द बनाने हैं। तो ये वाला वर्क आप कंप्लीट करेंगे, ओके। तो आज की हमारी क्लास में आप सबने लर्न किया है चार अक्षरों से बने शब्द, लेकिन अभी हमारा ये जो चार अक्षरों से बने शब्द हैं ये वाला कॉन्सेप्ट कंप्लीट नहीं हुआ है। इसमें अभी वाक्य भी आएंगे और बहुत सारा बुक वर्क भी आएगा, तो वो हम स्टेप बाय स्टेप करेंगे अपनी हर क्लास में। अब नेक्स्ट क्लास में आएंगी मैम फिर से नए शब्दों के साथ। तो चलिए, टेक केयर, गुड बाय, और आप सब अपना ध्यान रखिए। Bye bye.